हाई अब्रिवान वेलकम तो मैं चैनल पिनेक स्टेडी ग्रूप इन इस वीडियो आप इंक्रीज इलेक्शन केम्पेंग ब्रॉड कास्ट टाइम इलेक्शन केम्पेंग का जो ब्रॉड कास्टिंग ताइम है वह भी इंक्रीज कर दिया गया हुए तो लेट्स टॉक अबाउ इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया इस इंक्रीज तब ब्रॉड कास्ट टाइम अलोटेट तो रेक्टिकल पारीज यहां पर आपने वर्ड देखने है रेक्टिकल पार्टिस ऑन दू दर्शन और अल इंडिया रेडियो तो एड कैंपेंग पो एलेक्शन तो दाइसलेटिव बिहार 2020 यहां पर यह बताया है कि एलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया ने बिहार के इस लेटिव एसेंबली के एलेक्शन में दूर दर्शन पे और और अल इंडिया रेडियो पे इतनी भी रेक्टिकल पार्टिस ए उनका ब्रोड कास्टिंग टाइम एलेक्शन केंपेंग ब् ब्रोड कास्टिंग टाइमिंग हुटता कितने है इस बेस्टाइम ओफ नाइन्टी मिनिट्स विल बे गिवन तो इच नेशनल पार्टी और रेक्रगनाइस स्टेट पार्टी ऑफ बिहार यूनिफर्मली ऑन रीजनल केंद्र अफ दूर दर्शन नेट्वर्क और अल इंड पार्टी विल गिव मोर थन 30 मिनिट्स इन अ सिंगल ब्रोड कास्ट शेशन जो सिंगल ब्रोड कास्टिंग सेशन उगा उसमें 30 मिनिट गॉन्टी एक ते जाधा बार नहीं मिलेंगे एनी अदिशनल टाइम ब्यॉंड बेसिक 90 मिनिट्स विल बे गिवन तो पार्टी बीस् अब ट्रेक्टोरल परफॉरमेंस इन लास्ट असेमली एलेक्शन इन अगर कोई एक्स्ट्रा टाइम देना हो बेसिक 90 मिनिट्स से उनकी लास्ट परफॉरमेंस जोलों 2015 के एलेक्शन से उनकी परफॉरमेंस के बेसिस पर अदिशनल टाइम दिया जाएगा पर प्रफॉरमेंस यहां पर एक वर्ड मैंचन किया गया हूए है वह प्रशार बार्ती कॉर्पोरेशन इट्स अ कंसूंत with the election commission of India will decide the actual date and time for broadcast and the telecaste अब प्रसार बारती की बात करते हैं भी कॉस्ट प्रसार बारती corporation which is a consultation with the election commission of India अब यूनों प्रसार बारती इस इंडिया largest public broadcasting agency यह बारत की सबसे बड़ी public broadcasting agency है प्रसार बारती and it is a statutory autonomous body यह statutory body है जो कानून है उसका वो है प्रसार बारती एक 1990 प्रसार बारती एक 1990 इसना आटोनॉमस as well as a statutory body and comprises the दूर दर्शन television network and all India radio which were earlier media unit of under the ministry of information and the broadcasting and the parties will require to submit transcript and the recording in advance clear and next is in addition to the broadcasting by the parties the प्रशार बारती corporation will organize a maximum of four panel discussion and or debate on the Kendra station of a doodarshan and all India radio and each eligible party can nominate one representative to such a program यह पर कौन कौन से eligible parties and obviously recognized political parties whether national parties or the state party and abhiska significance क्या है with the pandemic restricting movement maintenance of safety for the people and the party workers through non-contact based campaign so that's why election campaign broadcasting timing बढ़ाई गई है and this can act as a experimental step to reduce the expenditure on physical campaign अगर हम लोक्सभा की बात करें तो हर एक जो candidate है वो maximum 70 lakh expenditure कर प्रवीजन होते हैं अब हम बात करते हैं types of parties देखे parties की कौन-कौन सी types होती है मैंने भी बताया वैदर इस नाशनल parties और the state party the election Commission of India list political party as a national party or state party or registered unrecognized party वो party registered होती है बट वो unrecognized होती है क्योंकि उसको रेकर्गनाइज़ेशन नहीं मिले होती है वह एक national party यह क्यावक्स्तेट पार्टी नाशनल पार्टी है नाशनल पार्टी और स्टेट पार्टी डोनों के अलग अलग प्रोवीजन होते हैं इसकी मैंने वीडियो बनाके रख्यों यह और इसका लिंक मैंने यूट्यूब अपने इस वीडियो के नीचे भी दिया हुआ है उस देख लेना वीडियो को इसमें ने आशनल पार्टी का मैंने एग्जेक्ट ली प्रोवीजन बताए है और दा कंडिशन फॉर बिंग लिस्टेड अजनल और स्टेट पार्टी अर्स पैसिफाइड अंडर दा इलेक्शन सिम्बल रेजर्वेशन एंड अलोट्मेंट और 1968 इस इस दा बिंग अब नेशनल और स्टेट पार्टी अब बात है कि रेक्रगनाइज जो स्टेटर्स है च वो स्टेटर्स लाइट नहीं ऐसा नहीं उसका भी प्रवीजर होता है कि वो कब उसका स्टेटर्स लोग हो सकता है जैसे वंस रेक्गनाइज अजनल और स्टेट पार्टी ऑप्लिटिकल पार्टी लोस्ट लॉस इस गिवन प्लीटिग फिट फुल्फिल अन्य वव था पर consecutive दो इलेक्शन होने चाहिए दिस मेंज अपार्टी रिटेंड इस्टेटर इर्रेस्पेक्टिव और इस परफॉर्मेंस इन दा नेक्स्ट इलेक्शन उनके ब्रोड कास्टिंग बढ़ा दिया है और ब्रोड कास्टिंग अडर्टा पर्शार बारती कॉर्पोरेशन इन विच ओल इंडिया रेडियो और दूर दर्शन जनुर्ट इस वीडियो थैंक यू अन टेक कियर